हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रिंस और स्वागत करता हूं आपका Magnet Brains में। हम क्या देख रहे थे, हम बेसिकली Class 11th में मैथमेटिक्स का अपना Chapter Differentiation देख रहे थे, जहां पे लास्ट लेक्चर में हमने प्रॉपर्टीज पे बेस्ड सवालों की सीरीज खत्म की। अब देखो, जैसा कि मैंने आपको कहा था, अब यहाँ पे Chain Rule पे चर्चा करेंगे। तो मैंने आपको ऑलरेडी अपने बेसिक ऑफ Differentiation में Chain Rule के बारे में बहुत अच्छे से बता दिया है, कैसे शॉर्टकट में अप्लाई करते हैं वो समझा दिया। अब उसकी बारीकियां यहाँ पे समझेंगे कि क्या होता है, क्यों होता है और कैसे होता है। अब यहाँ ध्यान से हर एक बात को सोचना तो आपको ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा कि Chain Rule काम कैसे करता है। तो बहुत आराम से और ध्यान से हर एक बात को सुनते जाना। देखो, जैसे आपके सामने फिलहाल मैंने एक बहुत ही सिंपल सा फंक्शन उठाकर दिया है और इसको कहा डिफरेंशिएट करो, यानी मैंने आपके सामने y लिखा है x cube plus one की होल पावर सिक्स, और मैं आपसे पूछ रहा हूं कि मुझे आप y dash की वैल्यू बताओ क्या होगी, तो कैसे करोगे। अब देखो, अगर आपसे पूछा जाए y dash बताओ तो y dash का क्या मतलब है sir, dy by dx बताओ। तो dy by dx बताने के लिए सर इसकी वैल्यू मैं बता देता अगर या तो ये प्योरली x की पावर n का होता, लेकिन क्या ये प्योरली x की पावर n है? नहीं सर, अंदर में तो कुछ x cube plus one है, ये प्योरली x की पावर n तो है नहीं कि मैं इसकी डायरेक्टली Differentiation की वैल्यू n into x की पावर n minus one बता दूंगा। यानी कि यहां से क्या पता लगता है, पता है हमें यह लगता है कि हमने अभी तक जो Differentiation सीखा है ना, वो अप्लाई तभी किया जा सकता है अगर जो हम अपने Differentiation की फर्स्ट क्लास में जितने फॉर्मूलेज देखे थे ना, वो हमें मिल जाए। यानी अगर आप मुझसे e की पावर x पूछते मैं बता देता, log x पूछते मैं बता देता, x की पावर n मैं बता देता, sin मैं बता देता, cos बता देता, मतलब वो जो स्ट्रेट फॉर्मूलेज आ रहे थे उसमें किसी भी एक का Differentiation अगर आप मुझसे पूछते तो मैं बता देता। लेकिन जहां चीजें कॉम्प्लेक्स होने लगे, यानी कि मान लो आपसे e की पावर x ना पूछ के e की पावर sin x का Differentiation पूछ दे, आपसे log x ना पूछ के log of sin x का Differentiation पूछ दे, तो इन सारी कंडीशन में हम Differentiation कैसे बताएंगे, वहां पे Chain Rule काम करता है। देखो Chain Rule कैसे काम करता है, तो हमें एटलीस्ट इतना पता है कि सर जो भी चीज हमने पढ़ी है उसी चीज का हम Differentiation बता सकते हैं। अब जब मैं अपने फंक्शन को देख रहा हूं तो मुझे क्या दिख रहा है, मुझे अपने फंक्शन में दिख रहा है x cube plus one की पावर सिक्स। सर अगर ये x की पावर सिक्स जैसा कुछ होता तो इसकी मैं बड़ी आसानी से सिक्स एक्स की पावर फाइव Differentiation बता देता, लेकिन ये x की पावर सिक्स तो है नहीं सर, ये कुछ x cube plus one की पावर सिक्स है, पता नहीं क्या उटपटांग। यानी कि मुझे निकालना है dy by dx। अब देखो मैं कैसे निकालूंगा और उसके लिए कैसे कैसे सोचूंगा, अब ध्यान से देखते जाना, हर एक स्टेप इंपॉर्टेंट है। तो यहां से मेरे दिमाग में यह आया कि सर मतलब ये इकलौता कुछ x जैसा होता, सर ये इतना बड़ा ना होके इकलौता कुछ x जैसा होता तो इसको मैं बड़ी आसानी से सॉल्व करके बता देता। तो इसको इकलौता बनाने के लिए देखो मैं क्या करूंगा, अब ध्यान से सुनना। मैं क्या करता हूं, इस अंदर वाली चीज को कुछ u मान लेता हूं। क्या करता हूं, इस अंदर वाली चीज को कुछ u मान लेता हूं। मैं आपको कह रहा हूं कि लेट ये जो अंदर वाली मेरी चीज है जो मुझे प्रॉब्लम दे रही है, क्योंकि अगर यही चीज सिर्फ x type की होती तो मैं अपना Differentiation बता देता, लेकिन सिर्फ x तो ये है नहीं। तो मैंने क्या किया, इस अंदर वाली चीज को मैंने पूरा क्या मान लिया, u मान लिया।
अब जैसे ही मैं u मानूंगा तो देखो क्या होगा। अब जैसे ही इस वाली चीज को मैं u मान लूंगा और इसकी वैल्यू इसमें रख दूंगा तो मेरे पास आ जाएगा y is equal to u की पावर सिक्स। ये क्लियर हुआ सभी को, y is equal to u की पावर सिक्स। अब अगर मैं यहां आपसे पूछूं कि आपके पास y is equal to u की पावर सिक्स कोई फंक्शन है, तो वेरिएबल क्या है, u है। अब वेरिएबल बदल गया, क्या हो गया, u हो गया है। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि सर आप मुझे dy by du बताओ, तो आप मुझे बता पाओगे क्या? आप कहोगे सर बिल्कुल बता पाऊंगा। क्यों? क्योंकि dy by du यहां पे प्योरली x की पावर n जैसा कुछ है, तो सर इसकी वैल्यू मैं डायरेक्टली यहां से सिक्स इंटू u की पावर सिक्स माइनस वन यानी कि फाइव बता दूंगा, यानी कुल मिला के सिक्स इंटू u की पावर फाइव बता दूंगा सर। क्या dy by du। लेकिन क्या आपसे dy by du पूछा गया है? नहीं। आपसे क्या पूछा गया है, dy by dx, यानी अभी भी जो मुझे चाहिए वो नहीं मिला, लेकिन इसको अभी फिलहाल वन मान के हम रख लेते हैं। क्लियर है? ये हमने क्यों किया? क्योंकि प्रॉब्लम इसलिए आ रही थी क्योंकि ये कोई अगर पूरा एक फंक्शन रहता ना, कोई x y z कुछ भी अकेला और उसकी पावर सिक्स, तो सर इस तरीके से ये सॉल्व हो सकता था। तो उसको सेट करने के लिए इस अंदर वाली चीज को मैंने ऐसा एडजस्ट किया कि वो अकेला बन जाए। उसके लिए मैंने क्या कर दिया, तो इस पूरी अंदर वाली चीज को एक नया वेरिएबल u मान लिया और उसके बाद इस पॉइंट पे आ गए। अब देखो हमने जैसे ही u को x cube plus one माना, ये जो अंदर वाली चीज है u को मैंने x cube plus one माना, तो यहां से मैं आपसे एक और चीज का Differentiation पूछ सकता हूं। तो इसके हिसाब से मुझे दिख रहा है कि सर मेरा जो u है ना वो x cube plus one के बराबर है। अब अगर मैं यहां आपसे पूछूं कि u क्या है, तो आप कहोगे सर u एक x का फंक्शन है, दिख रहा है u एक x का फंक्शन है, तो मतलब मैं यहां से सर du by dx भी बता सकता हूं, मैं u का Differentiation x के रिस्पेक्ट में बता सकता हूं। क्या बता दूंगा सर? तो मैं यहां से बता सकता हूं इसको, सर इसको x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे तो x cube का हो जाएगा three x square plus one एक कांस्टेंट उसका हो जाएगा जीरो, तो कुल मिला के आ रहा है थ्री एक्स स्क्वायर। यानी सर मैं यहां से du by जो dx है इसकी वैल्यू बता सकता हूं थ्री एक्स स्क्वायर, इसको इक्वेशन नंबर टू बोल देता हूं मैं। अभी भी मुझे जो dy by dx चाहिए वो नहीं आया, लेकिन अब मेरी बात को ध्यान से देखो, अगर मैं वन और टू को मल्टीप्लाई कर दूं, अगर मैं वन और टू को मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या होगा? तो जैसे ही मैं वन और टू को मल्टीप्लाई करूंगा तो मुझे देखो क्या दिखेगा, मुझे यहां पे दिखेगा dy by du, dy by du into यहां पे क्या है du by dx into क्या है du by dx, ये किसके बराबर हो गया? तो dy by du मेरा निकल के आया था सिक्स इंटू u की पावर फाइव, सिक्स इंटू u की power five into du by dx मेरा निकल के आया था three x square into three x square. अब यहां पे इंटरेस्टिंग चीज हुई, देखो मुझे dy by D चाहिए था तो ना यहां से मिल रहा था ना यहां से, लेकिन जैसे ही मैंने इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो क्या दिख रहा है मुझे, dy by du into du by dx, यानी ये du ऊपर है और नीचे भी है, तो इसको मैं कैंसिल कर सकता हूं, कर दिया। तो मेरे पास क्या निकल के आ रहा है, मेरे पास निकल के आ रहा है न्यूमरेटर में dy और डिनोमिनेटर में dx, मतलब जो dy by dx की दरकार थी वो मेरे पास आ गया है। और इसकी वैल्यू क्या निकल के आई यहां से, तो सर six into three eighteen, u की पावर फाइव इंटू एक्स स्क्वायर। अब देखो, अब आप कहोगे सर आपका आंसर आधा u के टर्म में आधा x के टर्म में है, तो क्या हो गया, आपने ऑलरेडी u की वैल्यू पता तो है आपको x के टर्म में, तो मुझे dy by dx जो मिलेगा सर इतना गारंटेड है कि मुझे जो सर dy by dx मिलेगा वो x के टर्म में होगा, लेकिन यहां तो u है तो u को हटा दो ना भाई, क्या दिक्कत है। तो u आपने क्या माना था उसको हटा दो, तो 18 इंटू u, u आपने क्या माना था अपनी सुविधा के लिए x क्यूब प्लस वन, तो उसको वापस सब्स्टिट्यूट कर देंगे x क्यूब प्लस वन इसकी पावर फाइव इंटू एक्स स्क्वायर, यही मेरा dy by dx है। इसको पहले नोट डाउन करो, कर लिया नोट डाउन। तो यहां से क्या समझ में आया, ये जो मैंने किया इससे क्या समझ में आया कि सर हमने जो अपना Differentiation पढ़ा है ना उस टाइप की बिल्कुल सिंगुलर चीजों के लिए पढ़ा है कि सर साइन का, कॉस का, टैन का, सेक का, कोसेक का, कॉट का, लॉग का, ए की पावर एक्स का, ई की पावर एक्स का, इस टाइप की चीज का पढ़ा है सर। हमने कभी भी इतने कॉम्प्लेक्स टाइप की चीज नहीं पढ़ी कि अंदर में कोई अलजेब्रिक फंक्शन उसकी पावर, इसका हम नहीं जानते सर। हम x की पावर सिक्स रहती तो बता देते, लेकिन x क्यूब प्लस वन की पावर सिक्स का हमें कोई आइडिया नहीं। तो प्रॉब्लम क्यों हो रही है? प्रॉब्लम इसलिए हो रही थी क्योंकि सर ये जो पूरी चीज थी, अगर ये एक सिंगल वेरिएबल होता तो आराम से मैं इसका Differentiation बता सकता था, लेकिन सिंगल वेरिएबल ना होने की वजह से हम नहीं बता पा रहे थे। तो उस जरूरत को सेट करने के लिए, क्योंकि Differentiation आपने उस तरीके से ही पढ़ा है, उस जरूरत को फुलफिल करने के लिए आपने क्या किया, इस चीज को एक सिंगल वेरिएबल मान लिया। तो आपने क्या किया, ये जो अंदर वाली चीज प्रॉब्लम दे रही थी इसको कुछ u मान लिया, आपकी मर्जी थी z भी मान सकते थे, आप इसको w भी मान सकते थे, बिल्कुल आप पे डिपेंड करता। आपने एक नया वेरिएबल इसको असाइन कर दिया, तो अब आपका फंक्शन बदल के u की पावर सिक्स हो गया है। अब अगर u की पावर सिक्स है तो मैं यहां से ऑब्वियस सी बात है सर, y मेरा u का फंक्शन है, y is a function of u, ये यहां पे दिख रहा है। तो अगर y u का फंक्शन है तो अगर डिफरेंशिएट भी होगा तो u के रेस्पेक्ट में होगा। तो सर मैं y का Differentiation अभी फिलहाल x के रेस्पेक्ट में तो नहीं बता सकता, लेकिन u के रेस्पेक्ट में जरूर बता सकता हूं। क्या बता दूंगा? तो सर अब u के रेस्पेक्ट में यह बहुत ही सिंपल मेथड से मेरा डिफरेंशिएट हो जाएगा, जो हमने अपने बेसिक फॉर्मूले पढ़े थे वो डायरेक्टली अप्लाई हो जाएंगे। तो मेरा रिजल्ट यहां से आ गया सिक्स इंटू यू की पावर फाइव। लेकिन क्या मेरा जो dy by dx का रिक्वायरमेंट था वो आया नहीं आया? तो रिक्वायरमेंट अभी भी फुलफिल नहीं हुआ। अब उसके बाद आगे मैंने सोचा कि अच्छा मैंने अपने u को भी तो कुछ माना है, मैंने इसी वाले टर्म को तो u माना था, तो अल्टीमेटली मेरा u क्या है, ये है।
और ये u एक x का फंक्शन है, यानी कि अगेन अगर ये x का फंक्शन है तो इस u को मैं x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर सकता हूं। तो इस u को अगर मैं x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करके देखा तो मेरे पास अगेन एक रिजल्ट आ गया। अगेन ये du by dx आया, मतलब मुझे जो dy by dx चाहिए था वो नहीं मिला। तो घुमा फिरा के मुझे जो dy by dx था वो दोनों में से किसी कंडीशन से नहीं मिला। लेकिन ये जो दोनों अलग अलग रिजल्ट आए थे, जैसे ही मैंने इनको मल्टीप्लाई किया तो मुझे क्या दिखा, <clears throat> ये जो एक्स्ट्रा u हमने इंट्रोड्यूस किया वो अपने आप कैंसल आउट हो गया और वो मुझे dy by dx देके चला गया। बस मुझे कुछ करना नहीं था, u की वैल्यू वापस सब्स्टिट्यूट करनी थी। यही Chain Rule है और कुछ अलग नहीं है कि आपको जो रिक्वायरमेंट है ना, उस रिक्वायरमेंट को आप फुलफिल करने की कोशिश करते हो। जैसे ही आपने वो रिक्वायरमेंट फुलफिल कर दी, आपका काम हो जाएगा। एक और एग्जाम्पल से इस चीज को समझते हैं। अगर एक और एग्जाम्पल ले तो यहां से हमें क्या क्लियर होगा, देखो यहां पे मान लो एक दूसरा एग्जाम्पल लेता हूं आपके सामने। मान लो मैं आपको कहता हूं y is equal to कुछ भी ले लो, sine of cos of log x। इस बार थोड़ा सा बड़ा लिया, sine of cos of log x, ये हमने लिया। अब इसको मुझे डिफरेंशिएट करना है, मतलब मुझे dy by dx बताना है क्या होगा, कैसे बताएंगे। अब यहां मेरी बात को ध्यान से सुनना। तो अगेन सर साइन थीटा बस रहता, सिर्फ साइन x रहता, सिर्फ साइन x रहता तो इसको मैं डिफरेंशिएट कर सकता था, लेकिन ये sine of cos of log x का मुझे नहीं पता। तो सर सिर्फ साइन x रहता तो काम हो जाता। तो क्या करेंगे, इस पूरी चीज को क्या किसी तरीके से x बनाया जा सकता है? तो मैं क्या करता हूं, अपनी जरूरत के लिए ये साइन के पूरी जो अंदर वाली चीज है ना, इसको कोई u मान लेता हूं। क्या मान लेता हूं, u। तो इस पूरी चीज को मैं u मान लेता हूं, यानी कि let u is equal to cos of log of x to the base e, इसको मैंने u मान लिया। तो जैसे ही मैंने अब इसको u माना तो मेरा y क्या बन गया है, तो y मेरा बन गया साइन ऑफ u, क्योंकि आपने इसको u मान लिया, यानी कुल मिला के आपका y u का फंक्शन है, आपका y u का फंक्शन बन गया। तो सर आप इसका differentiation u के रेस्पेक्ट में जरूर बता सकते हैं। तो सर हम यहां से dy by du जरूर निकाल सकते हैं, साइन u का cos u, कहानी खत्म, इसको बोल देते हैं वन। अब आगे बात आती है, लेकिन सर आपने u भी तो कुछ माना है, u हमने क्या माना है, तो cos of log of x to the base e हमने माना है u। तो सर अगर हम यहां से देख पा रहे हैं तो मुझे क्या जज हो रहा है कि फिलहाल यहां पे इसका फिर से differentiation पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि सर अगर cos थीटा टाइप का रहता तो बता देते, लेकिन cos of तो log x है, थीटा तो है ही नहीं। तो सर ये इकलौता कोई वेरिएबल रहता तो बता देते, अभी फिलहाल नहीं बता सकते। तो प्रॉब्लम क्यों हो रही है कि यहां पे इकलौता कोई वेरिएबल ना होने की वजह से प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। तो उसको आसान करने के लिए हमने क्या किया, यहां पे फिर से कुछ माना, क्या माना, तो यहां पे हमने माना let log x to the base e is equal to v।
अब ये जो प्रॉब्लम क्रिएट हो रही थी ना कि अगर ये कोई सिंपल थीटा जैसा रहता तो मेरा काम हो जाता, उसको हमने सेट कर दिया। तो ये अंदर वाली चीज को मैंने v मान लिया। अब जैसे ही अंदर वाली चीज बन गई v, तो मेरे पास है u is equal to cos of v, क्योंकि log के बदले तो v आ गया। अब u cos of theta जैसा है तो यहां से अगर कोई मुझसे पूछे तो मैं उसको क्या कहूंगा कि मेरा u v का एक फंक्शन है। तो अगर मेरा u एक v का फंक्शन है तो मैं du by dv निकाल सकता हूं, मैं du by dv निकाल सकता हूं। कितना हो जाएगा सर? तो cos theta का होता है माइनस साइन थीटा, तो cos v का हो जाएगा माइनस साइन v। इसको मैं 2 बोल देता हूं। अब देखो फिर से आगे, तो आपने dy by du निकाला, आपने du by dv निकाला, और आपने v भी तो माना है log x को, तो आपने v भी तो माना है किसको, log x to the base e को। अब यहां पे कोई झंझट नहीं है सर, मुझे क्लियरली दिख रहा है कि मेरा v एक x का फंक्शन है, तो अगर मेरा v x का फंक्शन है तो मैं v को x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करूंगा तो log x का कितना हो जाएगा सर, वन बाई एक्स। ये रिजल्ट निकल के आ गया, इसको इक्वेशन नंबर थ्री हमने बोल दिया। अब सर मेरी रिक्वायरमेंट थी dy by dx की, लेकिन मुझे dy by du मिल रहा है, du by dv मिल रहा है, dv by dx मिल रहा है, dy by dx कहीं नहीं मिल रहा। लेकिन ध्यान से जब मैं देखूं इन तीनों को मल्टीप्लाई कर दूं तो मुझे क्या दिख रहा है, जैसे इन तीनों को मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास यहां पे रिजल्ट आ रहा है dy by du, dy by du into, यहां है मेरे पास du by dv into du by dv into क्या हो रहा है मेरे पास, यहां है dv by dx, यहां है dv by dx, और is equal to ये जो तीनों वैल्यू आ रही है इसको लिख लो, यानी कि cos u into यहां से आ रहा है आपके पास माइनस साइन v और इंटू कितना आ रहा है यहां पे वन बाई एक्स। ये मेरे पास रिजल्ट आ रहा है सर। अब यहां पे करने पे देखो क्या ऑब्जर्व हो रहा है, ये नीचे का du ऊपर के du से कैंसिल हो गया, ये नीचे का dv ऊपर के dv से कैंसिल हो गया, कुल मिला के फिर से आप कहां पहुंच गए, dy by dx पे पहुंच गए, यानी आपकी dy by dx आ गई है, लेकिन यहां पे u भी है v भी है, कोई दिक्कत नहीं है, आपको u की भी वैल्यू पता है x के टर्म में, v की भी वैल्यू पता है x के टर्म में, उसको सब्स्टिट्यूट कर दोगे आंसर आ जाएगा, प्रॉब्लम हल हो गई। तो क्या ऑब्जर्व हो रहा है सर? ऑब्जर्व ये हो रहा है कि मैं इस पूरे की Differentiation एक बार में नहीं बता पा रहा। कैसे बता पा रहा हूं? तो मैं साइन थीटा की बता सकता हूं, कॉस थीटा की बता सकता हूं, लॉग एक्स की बता सकता हूं, एक साथ sine of cos of log x नहीं बता सकता। तो मैं उसको छोटे छोटे पार्ट में ब्रेक करके सॉल्व कर पा रहा हूं। तो अगर मैं छोटे छोटे पार्ट में ब्रेक करके जब अलग अलग वेरिएबल पे डिफरेंशिएट करके इन सारे जो मेरे डिफरेंशियल कोफिशिएंट्स आ रहे हैं उनको मल्टीप्लाई करके देख रहा हूं, तो मैं क्या जज करता हूं, मेरी जो ओरिजिनल रिक्वायरमेंट थी वो आ जाती है। यही जो चेन क्रिएट होती है ना, इस चेन के क्रिएशन को ही Chain Rule कहते हैं।
क्योंकि मुझे पता है अल्टीमेटली ये करने से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। इसी वजह से याद करो, मैंने आपको अपनी बेसिक क्लास में बोला था कि कभी भी कोई Chain Rule से डिफरेंशिएट करना हो, कभी भी किसी चीज को Chain Rule से डिफरेंशिएट करना हो, तो अल्टीमेटली होता क्या है, आप सर बाहर के फंक्शन से शुरू करते हो और अंदर के फंक्शन तक लास्ट तक होके जाते हो। तो आप तब तक डिफरेंशिएट करते रहते हो जब तक आप फर्स्ट से शुरू होके लास्ट तक ना पहुंच जाओ। इसी वजह से मैंने आपको वो समथिंग समथिंग करके बताया था कि साइन ऑफ समथिंग का Differentiation क्या बोल दोगे, cos of something into something का डैश, tan ऑफ समथिंग का क्या बता दोगे, sec square something into something का डैश। और ये चेन रिपीटेडली चली जाती है, रिपीटेडली चलती जाती है। अब यहां पे एक और चीज आपको दिखाऊंगा, इसी में ध्यान देना। अब देखिए यहां पे तो एक्चुअली जब हम हर चीज को यहां पे ऑब्जर्व कर रहे हैं तो क्या देख रहे हैं कि हमारा ये जो इस तरह का कॉम्प्लेक्स फंक्शन होता है ना, जहां पे एक फंक्शन के अंदर एक दूसरा फंक्शन, एक तीसरा फंक्शन छिपा होता है, तो वो सर डायरेक्टली हम कभी डिफरेंशिएट नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि हमने जो भी Differentiation के फॉर्मूले देखे थे वो सारे हमने सिंगल वेरिएबल पे देखे थे। मतलब मैं साइन गधा घोड़ा हाथी कुछ नहीं बता सकता, मैं सिंपल साइन कोई एक वेरिएबल रहे, यानी साइन एक्स रहे, कॉस एक्स रहे, एक्स की पावर एन रहे, tan एक्स रहे, इस टाइप की चीज का सर Differentiation बता सकता हूं। तो मैं क्या कोशिश करता हूं, हर बार अपने सवाल को सिंगल वेरिएबल पे एक एक करके सिंप्लीफाई करने की कोशिश करता हूं, उसको करस्पॉन्डिंग वेरिएबल के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करता हूं, और फाइनली जब सबको एक साथ मल्टीप्लाई करता हूं तो एक ऐसी चेन क्रिएट होती है जिससे मेरा एक रिजल्ट निकल के आ जाता है। वहां पे चीजों को वापस सब्स्टिट्यूट करता हूं, आंसर आ जाता है। तो क्या हर बार यही करेंगे? इतना लंबा प्रोसीजर नहीं करेंगे। अब मैं आपको जब नेक्स्ट एग्जांपल, एक छोटा सा एग्जांपल लूंगा तो उसके साथ आपको प्रॉपरली क्लियर हो जाएगा कि एक्चुअली सवाल में होता क्या है, किस तरीके से हम प्रोसीड करते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, फोकस रखना। अब ये जितनी चीज पढ़ ली वो एक साथ अप्लाई होगी। अब यहां ध्यान देना, सवाल आपके सामने थोड़ा चेंज करते हैं। अब एक बहुत ही सिंपल सवाल से अपनी चीजों को समझेंगे। देखो सवाल क्या है, मान लो मैं कह रहा हूं आपको y is equal to sine, y is equal to sine x की पावर फाइव। मान लो एकदम सिंपल क्वेश्चन लिया, y is equal to sine x की पावर फाइव। तो सर x की पावर फाइव रहती तो भी आप आराम से बता देते, सिर्फ sin x रहता सर तो भी आप आराम से बता देते, लेकिन sin x की पावर फाइव बताना थोड़ा मुश्किल है। तो इसको बनाने का अभी तक जो हमने अप्रोच सीखा उस हिसाब से अप्रोच क्या होता, तो सर उस हिसाब से अप्रोच ये होता कि सर सबसे पहले मुझे क्या दिख रहा है कि इस sin x को अगर मैं कुछ u बोल देता, अगर ये sin x sin x ना होके कुछ x जैसा होता तो x की पावर फाइव बड़ी आसानी से डिफरेंशिएट हो जाती। तो यहां पे मैं क्या करता हूं, लेट sin x को कोई u मान लेता हूं, sin x को मैंने u मान लिया, तो मेरे पास हो गया y is equal to u की पावर फाइव। तो यहां से अब मुझे दिख रहा है कि मेरा y u का एक फंक्शन है, तो मैं dy by du निकाल सकता हूं। तो मैं dy by du निकालूंगा तो फाइव इंटू you की पावर फोर आएगा।
इसी तरीके से जब आगे प्रोसीड करें तो मुझे दिख रहा है u क्या है, sin x है, तो u ultimately है क्या मेरा, sin x है। यानी अगर मैं आपसे पूछूं u का Differentiation x के रिस्पेक्ट में क्या होगा, तो दिख रहा है सर u एक x का फंक्शन है, तो u का Differentiation x के रिस्पेक्ट में sin x का cos x हो जाएगा। यानी अगर मुझे इस पर्टिकुलर फंक्शन का Differentiation निकालना होता तो मुझे dy by dx करना होता। तो dy by dx करने के लिए अगर मैं dy by du, dy by du into du by dx करता तो मेरा काम हो जाता। यानी इन दोनों टर्म को सिर्फ मल्टीप्लाई कर देना, यानी मेरा आंसर हो जाएगा 5 इंटू you की पावर 4 इंटू कॉस एक्स और is equal to 5 into u मैंने किसको माना है, sin x को, यानी कि 5 इंटू sin x की पावर 4 इंटू कॉस एक्स। ये मेरा फाइनल आंसर हम बता देते हैं। देखो एक्चुअली होता क्या है अब आपको यहां पे दिखेगा। अब यहां पे सबसे पहले करते हैं y क्या है आपका, y को सब्स्टिट्यूट करते हैं। तो देखो y ओरिजिनली क्या है आपका, ये पूरा का पूरा y है मेरा, तो d ऑफ y आपका है sin x की whole power 5 divided by du। तो d ऑफ u क्या है आपका, u आपने sin x को बोला है, तो d ऑफ sin x, इसकी वैल्यू आपकी कितनी निकल के आ रही है, तो 5 इंटू you की पावर 4, u की पावर 4 का क्या मतलब है, sin x की पावर 4, तो 5 इंटू sin x की पावर 4, लिखते जाओ अभी बस जो लिख रहा हूं। और यहां से आपके पास है du by dx। अब देखो d ऑफ u, u आपने किसको बोला है, तो u आपने sin x को बोला है, तो d of sin x divided by dx, इसकी वैल्यू आपने बोल दी cos x। यानी अब यही चीज को मैं अब लिखूं तो देखो आपको क्या दिखने लगेगा। अब ये पूरी चीज यहां पे लिखता हूं मैं, तो dy by dx is equal to, देखना क्या हो रहा है, dy by dx is equal to लिखो ये इंटू ये, तो ये क्या आ रहा है आपके पास, ये आ रहा है d ऑफ आपके पास sin x की power 5 divided by d of sin x into, यहां से आपके पास आ रहा है d of sin x divided by dx, जिसकी ओवरऑल वैल्यू मेरी निकल के आ रही है 5 sin x की पावर 4 इंटू cos x। जहां पे मेरा सवाल क्या था, तो मेरा सवाल ये था y is equal to sin x की पावर 5। अब यहां से हर चीज आपको क्लियर हो जाएगी, अब ध्यान देना, पहले इतना नोट डाउन करो, अब यहां पे सीखो जो बता रहा हूं। अब इस हर चीज को इरेज कर देते हैं, यानी कि देखो हुआ क्या, बहुत ध्यान से सुनना। तो देखो Chain Rule काम कैसे किया, अब आपको क्लियरली यहां पे दिखेगा कि आपके पास y is equal to कुछ sin x की पावर 5 थी, तो मुझे पता लगा सर कि इसको डिफरेंशिएट करने का तरीका क्या है, तो सबसे बाहर वाला फंक्शन मुझे क्या दिख रहा है, तो मैं कहूंगा सर सबसे बाहर का फंक्शन जिसको पहले ऑपरेट करना जरूरी है डिफरेंशिएट करने के लिए, वो है मेरा x की पावर 5 टाइप का, यानी ये जो पावर है ये सबसे बाहर का फंक्शन है, इसको पहले मुझे सॉल्व करना है। यानी मुझे कुल मिला के क्या करना है, sin x की पावर 5 को डिफरेंशिएट करना था। तो अब सवाल ये उठता है कि sin x की पावर 5 किसके रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट होगा, तो क्या sin x की पावर 5 x के रिस्पेक्ट में सीधे डिफरेंशिएट हो सकता है? नहीं। अब यहीं पे इंटरेस्टिंग बात होती है, आपको पता है सर कि d of x की पावर n अगर x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट होता है तब जाके आप n into x की power n minus one value बता देते हो। बस इसी फंडे को यहां पे ध्यान में रखते हुए सर, अगर कोई x की जगह पे मेरा sin x आ गया है तो d of sin x की पावर 5 किसके रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट होगा सर? तो अगर x था, x की पावर n था तो x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट हुआ, यानी इसी तरीके से अगर यहां sin x की पावर 5 है तो इसकी वैल्यू 5 इंटू sin x की पावर 4 तभी आएगा अगर आप इस पूरी चीज को पहले sin x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करते हो। ये चीज वही हो गई जो एग्जैक्टली यही चीज है, आप इसको इससे कंपेयर करो कि ये यही फॉर्मेट हो गया कि सर समथिंग की पावर n तभी डिफरेंशिएट होता है अगर यही समथिंग नीचे रहे, ये समथिंग की पावर n तभी डिफरेंशिएट होता है जब अगर सर यही समथिंग नीचे रहे, x की पावर n तभी डिफरेंशिएट होता है अगर यही x एग्जैक्टली नीचे रहे, तो सर sin x की पावर 5 तभी डिफरेंशिएट होगा अगर एग्जैक्टली यही sin x नीचे रहे, तभी इसकी वैल्यू आप इस फॉर्मेट के हिसाब से n इंटू एफ एक्स की पावर n minus one type से बता सकते हो। यानी सबसे पहले हमने क्या किया, ये x की पावर n का फॉर्मेट का जब Differentiation किया तो ये पहले किसके रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट हुआ, तो ये पहले sin x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट हुआ, तब जाके आपका ये रिजल्ट आता है। अब जाके आपका ये जो sin x है वो फाइनली x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट हुआ। यानी जो मैं आपको बार बार स्टेटमेंट कहता था कि बाहर के फंक्शन से स्टार्ट करते हुए अंदर की ओर चलते जाते हैं, वही कहानी यहां पे हो रही है। यानी इसी चीज को अब मैं अब डायरेक्टली एग्जांपल में लिख के दिखाऊं तो देखो मैं क्या बोलूंगा। अब एक सवाल में डायरेक्टली ये करके देखते हैं क्या हो रहा है। देखो यहां ध्यान देना, मान लो मैंने अपना फंक्शन लिया y is equal to log of base e, यहां पे sin of x की पावर 4, मान लो इसी को डिफरेंशिएट करना है। तो देखो आपको जब dy by dx निकालना है ना, तो dy by dx इतनी आसानी से नहीं निकलेगा। तो dy by dx निकालने के लिए आपको पहले इस चीज को d of y क्या है, यही है, y क्या है, यही है, यानी ये जो log base e sin of x की पावर 4 है, ये जो sin of x की पावर 4 है, इसको पहले किसके रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना पड़ेगा, तो इसको पहले आपको sin of x की पावर 4 के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना पड़ेगा, क्योंकि log of anything, log of anything पहले एनीथिंग के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट होगा। ये इसलिए मैंने आपको वहां पे सिखाया था क्या कि log of गधा घोड़ा हाथी रहे, वो गधा घोड़ा हाथी के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट होके 1 बाई गधा घोड़ा हाथी देता है। तो log of गधा घोड़ा हाथी आपका 1 बाई गधा घोड़ा हाथी तभी देगा अगर ये log of something something के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट हो। क्यों? क्योंकि log x है तो x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट होके 1 बाई x देता है, तो log of something है तो समथिंग के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट होके आपका 1 बाई x टाइप की चीज देगा।
इसके बाद इनटू, तो हम कहां से स्टार्ट किए, सबसे बाहर का फंक्शन लॉग, लॉग का काम हो गया, लॉग से कहां अंदर का फंक्शन साइन पे पहुंचे। अब हम कहेंगे कि अब मेरा जो साइन ऑफ समथिंग है, साइन ऑफ समथिंग, तो d of sine of something का जो मेरा Differentiation होगा ये किसके रिस्पेक्ट में होगा, तो साइन ऑफ समथिंग का Differentiation समथिंग के ही रिस्पेक्ट में हो सकता है, क्योंकि साइन थीटा का थीटा के रिस्पेक्ट में आप बता देते हो सर, साइन थीटा का थीटा के रिस्पेक्ट में कॉस थीटा होता है। तो अगर साइन ऑफ गधा घोड़ा हाथी है तो उसका Differentiation गधा घोड़ा हाथी के रिस्पेक्ट में ही हो सकता है, तभी वो कॉस गधा घोड़ा हाथी कहलाता है। अब वो फाइनली इनटू हम बोल देते हैं कि अब हम जब साइन से x की पावर फोर में पहुंचेंगे तब हम कहते हैं कि मेरा ये x की पावर फोर का Differentiation अब फाइनली x के रिस्पेक्ट में मेरा आ जाएगा फोर इंटू एक्स क्यूब। ये मेरा एक्चुअल प्रोसीजर होता है। इसी वजह से इसको चेन कहते हैं। क्यों? क्योंकि सबसे बाहर के फंक्शन से स्टार्ट करते हुए अंदर की ओर जाते हैं। कैसे जाते हैं? तो सबसे पहले लॉग ऑफ कुछ समथिंग दिख रहा है, तो लॉग ऑफ समथिंग की वैल्यू आप वन बाई समथिंग, आप वन बाई समथिंग तभी बता सकते हो अगर वो उसी समथिंग के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट हो। अगर वो उसी समथिंग के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट हो तभी इसकी वैल्यू आप वन बाई समथिंग बताओगे। इनटू, अब मेरे पास क्या है, लॉग से अंदर गए साइन पे पहुंचे, अब मेरे पास क्या आता है, तो साइन ऑफ समथिंग का Differentiation. तो साइन ऑफ समथिंग हमेशा सिर्फ समथिंग के रिस्पेक्ट में ही डिफरेंशिएट हो सकता है, तब जाके वो क्या कहलाने लगता है, कॉस ऑफ समथिंग डिफरेंशिएट होने के बाद कहलाने लगता है। और अब फाइनली ये जो मेरा समथिंग बचा है इसका Differentiation x के रिस्पेक्ट में हम क्या बोल देंगे, यहां से फोर एक्स क्यूब बोल देंगे। यही इंपॉर्टेंट प्रोसीजर है जो आपको ध्यान में रखना है, इसको नोट डाउन करें। ये एक्चुअली मेरे Chain Rule के वर्क करने का फंडा है कि जो भी Differentiation मैं आपको क्या बताया बेसिक फॉर्मूले पे जानते हैं। तो अगर कुछ साइन ऑफ गधा घोड़ा हाथी टाइप का कुछ भी रहता है तो वो साइन कॉस में तभी बदलेगा अगर वही साइन के अंदर का एंगल, वो साइन आपका कॉस तभी बनेगा अगर वही साइन के एंगल के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करोगे। लॉग का वन बाई एक्स तभी होगा अगर वो लॉग के अंदर वाली चीज के रिस्पेक्ट में आप लॉग को डिफरेंशिएट करोगे। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है कि जो भी चीज हम वहां करते थे जो एक्स के लिए होता था वो आपके किसी भी फंक्शन के लिए होगा। बस क्या ध्यान में रखना है कि जो अंदर की चीज होती है ना उसी के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट होना चाहिए। तो डायरेक्टली इसको ऐसे मूव करने का तरीका ऐसा लिखते हैं, एक एक करके एक एक स्टेप करके आगे बढ़ते हैं कि सर लॉग का वन बाई समथिंग जरूर होगा, लेकिन कब होगा, अगर ये लॉग के अंदर वाली चीज के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट होगा। उसके बाद लॉग का काम हुआ, अब लॉग से अंदर पहुंचे साइन पे, बाहर से अंदर की ओर। अब साइन ऑफ समथिंग का Differentiation कॉस ऑफ समथिंग तब होगा जब वो उसी समथिंग के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट होगा। और फाइनली मेरा समथिंग का Differentiation एक्स के रिस्पेक्ट में। चेन जितनी लंबी रहेगी उतना लंबा हमें आगे बढ़ता जाना है।
यहां तक किसी को कोई दिक्कत, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो यहां पे मैंने आपको Chain Rule में समझाने की कोशिश की कि एक्चुअली होता क्या है, क्यों हमको कहते थे आपको बार बार कि लॉग ऑफ गधा घोड़ा हाथी का हो जाएगा वन बाई गधा घोड़ा हाथी इनटू डायरेक्टली। अब ये जो गधा घोड़ा हाथी है इसका डैश, ये क्या है आपका साइन है, तो साइन ऑफ फिर से गधा घोड़ा हाथी क्या हो जाएगा आपका कॉस ऑफ गधा घोड़ा हाथी इनटू गधे घोड़े हाथी का डैश, और वो गधा घोड़ा हाथी अब फाइनली जाके है x की पावर फोर, जिसका differentiation फाइनली x के रिस्पेक्ट में हो जाएगा फोर एक्स क्यूब। क्यों? इसके आगे जाने की जरूरत नहीं है ना, इसके आगे कुछ बचा नहीं है, मेरा पूरा फंक्शन यहां पे क्या हो रहा है, खत्म हो रहा है। तो यहां पे क्या हो जाएगा, बहुत ही जल्दी आपका लेक्चर खत्म हो जाएगा, तो ध्यान देना। तो यहां से मुझे क्लियर हो गया कि किस तरीके से हमें Chain Rule में वर्क करना होता है, क्लियर है। तो नेक्स्ट Chapter से क्या करेंगे, नेक्स्ट लेक्चर जो हम लेंगे वहां पे आपको इसी प्रोसीजर पे बेस पहले सवाल बनाते हुए दिखाएंगे, क्योंकि यहां पे चीजें हम समझ चुके हैं और वहां से आपको समझ में आ जाएगा किस तरीके से हमें एग्जाम में सवाल आ जाए तो बनाना है, और कंपटीशन में कैसे आ जाए वो तो आप ऑलरेडी सीख चुके हो, उस पर भी देखते हुए चलेंगे साथ साथ। तो I hope आपको लेक्चर समझ में आया होगा, क्लियर हुआ होगा। अगर लग रहा है कहीं पे भी कुछ क्लियर नहीं हुआ या कोई डाउट रह गया हो तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो आज के पढ़ाए हुए नोट्स आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains डॉट कॉम से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। magnet brains डॉट कॉम पे आपको क्लास फोर्थ से लेकर ट्वेल्थ तक सारे सब्जेक्ट्स और कोर्सेज मिल जाते हैं सिस्टमैटिक ऑर्डर में अरेंज, और वो भी free of cost. Thank you.